हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं University Exam 2020। तो फ्रेंड्स, यूपी के इस यूनिवर्सिटी ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है और एग्ज़ाम पर निर्णय लिया गया है कि एग्ज़ाम होंगे या एग्ज़ाम नहीं होंगे, आपका प्रमोशन किया जाएगा नहीं किया जाएगा, एग्ज़ाम होंगे तो केवल थर्ड ईयर के होंगे या पार्ट वन पार्ट टू दोनों के होंगे। तो फ्रेंड्स, ये नया नोटिफिकेशन क्या है और किस यूनिवर्सिटी ने इसे जारी किया है, इसलिए ये वीडियो आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, इसलिए इसे पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के पास वाला बेल आइकन भी प्रेस कर लें, डाल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि University Exam 2020 से संबंधित पूरी जानकारी आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि यदि 3 मई को लॉकडाउन खुला और स्थिति सामान्य रही तो 15 मई से 3 पालियों में परीक्षा कराई जाएंगी। इसके साथ जब जब मूल्यांकन कार्य शुरू कराया जाएगा तो वह भी 2 पालियों में होगा। इसके साथ ही कॉलेजों को निर्देशित किया गया है कि 3 मई को लॉकडाउन खुलने के बाद स्थिति सामान्य होने पर 15 मई तक आंतरिक या बाह्य उपलब्धता के अनुसार प्रैक्टिकल परीक्षाएं पूर्ण करा लिए जाएं। तो ये देखिए, आधिकारिक सूत्रों ने मंगलवार को बताया कि सोमवार को लॉकडाउन में ढील मिलने के बाद वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी, जो कि जौनपुर में है, में परीक्षा संचालन समिति की बैठक हुई। बैठक में सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए परीक्षा संचालन समिति बैठक में परीक्षा मूल्यांकन पर बिंदु रहे। बैठक में यह बात रखी गई कि यदि 3 मई को लॉकडाउन खुलता है तो 15 मई से 3 पालियों में परीक्षा कराई जाएगी। सुबह 7 से 10, 11 से 2 और 3 से 6 पालियों में, जो हमेशा के तहत 3 पालियों में होती भी है। परीक्षा संचालन समिति ने निर्णय लिया कि जब मूल्यांकन कार्य शुरू कराया जाएगा तो वह भी 2 पालियों में होगा, जिसमें सुबह 7 से 12 बजे, दूसरा दोपहर से 2 से 7 बजे तक होगा। साथ ही यह निर्देश दिया कि एक शिक्षक द्वारा एक पाली में 200 कॉपियों मूल्यांकन किया जाएगा। यदि दोनों पालियों में मूल्यांकन करता है तो अधिकतम 300 कॉपियों का मूल्यांकन कर सकेगा, इससे अधिक नहीं। उन्होंने बताया कि बैठक में ये प्रमुख लोग उपस्थित रहे। तो फ्रेंड्स, ये न्यूज़ थी वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी की। जो स्टूडेंट वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अब बात करते हैं कि अन्य यूनिवर्सिटी की, जैसे कि MJPRU Bareilly, Kanpur University, Lucknow university, BU Jhansi, AMU. तो फ्रेंड्स आप सभी लोग अभी वेट कीजिएगा। अब वेट किसका करिएगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जो लगातार यूट्यूब पर बताया जा रहा है कि ये देखिए अभी ये नोटिफिकेशन आया, वो नोटिफिकेशन आया। तो फ्रेंड्स ये बात सही है कि नोटिफिकेशन आने वाला, फाइनली नोटिफिकेशन में मैं आपको बता देता हूँ कि किसका नोटिफिकेशन मान्य होगा। आपको ध्यान होगा अभी दो तीन दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि यूजीसी ने एक नया अपडेट जारी किया है, एक नया प्रपत्र जारी किया है। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक प्रोवाइड कर दिया, आप जाइए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स फाइनली यूजीसी ने एक कमेटी गठित की है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने एक कमेटी गठित की है और जिसमें सारी यूनिवर्सिटी के प्रा सारी यूनिवर्सिटी के कुलपतियों, कॉलेजों के प्राचार्यों से अपने मत मांगे हैं, अपनी राय मांगी है कि आखिर क्या होना चाहिए। वो कमेटी फाइनली गठित हो चुकी है और वो जल्द ही प्रतिबद्ध है अपनी रिपोर्ट सौंपने के लिए। और वही रिपोर्ट अगर आपने वीडियो को नहीं देखा उसमें एक पूरा प्रपत्र जारी किया गया है कि ये कमेटी बन चुकी है और वो प्रतिबद्ध है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जैसे ही वो कमेटी अपना पूरा संज्ञान यूजीसी को कर प्रेषित करती है तो यूजीसी एमएचआरडी के द्वारा, एमएचआरडी के सहयोग से पूरी देश में जितनी यूनिवर्सिटी हैं, कहाँ कहाँ एग्ज़ाम कराया जा सकता है, कहाँ कहाँ एग्ज़ाम नहीं कराया जा सकता है, प्रमोशन किसे मिलेगा, फाइनल ईयर की परीक्षाएं होंगी या सभी की परीक्षाएं होंगी, इस पर एक फाइनली डिसीजन आएगा। अभी यूनिवर्सिटी लगातार कह रही हैं कि 20 मई से होगा या 15 मई से होगा, वो उनका मानिए, लेकिन फाइनली डिसीजन मान होगा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का, जिसकी रिपोर्ट जल्द आने वाली है। तो फ्रेंड्स फाइनली वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और वेट कीजिएगा फाइनल डिसीजन का जो यूजीसी द्वारा आने वाली है। स्क्रीन पर आपको चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि सारी न्यूज़ आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। Thanks for watching and subscribe my channel.